सूरतमुनी प्रतापसी राजा ने कहे छे के राजन मेगजीत रामानन स्वामी नो शिश्य हतो पन गुरुदेव रामानन स्वामी ये पात्रगता करता वधारे शक्ति अने सामर्थी आयूपू येने कारणी येना जीवनमा अभिमान आयूपू सहजानन स्वामी विशाड सभाकरी ने बैठाच ये वक्ते मेगजीत आवियाने कहे छे के सहजानन स्वामी प्रत्य नो बोलवाना शब्द बोलवा मिंडो चताई सहजानन स्वामी एक पन स्वामे शब्द बुईला ने बाजुमा मुक्तानन स्वामी बेठा आता येना प्रत्य मेगजीत नो बोलवाना सब्द बोलवा मिंडो आज कालना आवेला जेना मोडामा दूधनी वास गंध आवि रही छे कदाच रामानन स्वामी तो उमर लाय कहता येने तो विचारो नो पहुँचे पड़ मुक्तानन स्वामी तमारे तो केवू जोईयेने के जुनो शीष्य तो हूँशू गादी ने लायक तो हूँशू छताय तमे गुरुदेव रामानन स्वामी ने काई किदू पन नहीं अमे भगवानती सहन नथयो अने सहजानन स्वामी आक्रोस्म आवियाने कहे चे के मेख जी भव ब्रह्मादिक देव ना जेने दर्शन पन दुरलव छे जे वंदन ये अने पुजनिय संतो छे एना प्रत्य आप्रकार ना गुणास्वज्द सब्दो बोली रया छो अने अपमान करी रया छो अने जियारे सहजानन स्वामी मेख जीत ने आप्रकार ना वच्चनों कई आने एकदम मेख जीत क्रोधावेश्म आवियाने कहे चे सहजानन द तमने मारा ताकात नी अने शक्ति नी तमने ख्याल न थी आज थी चोथा दिव से चोथा मुहरत मा स्वतंत्र पणे उशरीर नो त्याक करीने भगवान न धाम्मा जाईश्म अने सहजानन स्वामी ने पोतानों सामर्थ ये बतावा माटे के कडाया नी अंदर उकडतु तिय नहतो ये नी अंदर हात नाखी दिदा ने उच्चा करीने कहे चे के दिखो सहजानन एक तो वाइंदरू होतु अनि येमा उपर जाता अने दारू पायों उपर जाता वीच्छी ये फटकाई रों अनि ये वाइंदरामा भूत्ये प्रवेस के रों बोलो हों या माकडू हूनों करे भगवान कहे चे के मेगजित चोथा धिवसे और चोथा मुरत मा स्वतंत्र पणे तु सरीन नो तियाक करीने भगवान ना धाम मा जाने मूतारों शिष्य बनी जाओ अने मेगजित घरे गयो सुरत मुनी प्रताप सी राजा ने कहे चे के राजन सहजानन स्वामी प्रत्य द्वेश होवाने कारणे गाम ना बधाय मानसों ने जमेडा पन स्वामी नारान भगवाना शंत और भक्त जनों ने नो जमेडा चोथो दिवस, चोथो मूरत आयो जयो में अने एकांत स्थाड़ा ब्यासी आज मांगरोल शेहर नी सारी जन्ता जोवा माटे उंटी से के मेगजी भगवान स्वतंत्र पने सरीर नो त्याक करीने धम्मा जावानाश तासे राने काई तेडा नो होए मेगजीते रदाईनी अंदर जीव रहेलो हतो एने धिमे धिमे उपर चड़ावी एने ब्रह्मरंद्र थी जीव ने बहार काटवानो हतो पन बराबर जीव मध्यमा पहिंचो ने सहजानन स्वामी ये स्वीच ओप करी दिधी जीव हवे निचे न थी उतर तो कि उपर पन जतो न थी त्री संकु राजानी जेवी देशा थाई येवी स्वामी नारन भगवाने मेगजीत नी देशा करी प्रूत्वी उपर आडोटवा मिंडो एटली वदी वेदना ने दुख थाई रयू छे सहन नई थवाने कारणे मेगजीत पोताना सगा वालाने कई रया छे कि तमे सहजानन स्वामी ने ये लिया आवो सगा वाला जय सहजानन स्वामी ने कहे छे कि प्रभो मेगजीत आरी ते दुखी थाई रयो छे ये ना उपर तमे दया करो तमे तो दयाडू भगवान छो तरत श्री हरी संतो भक्तों ने साथे लई मेगजीत नी पास्यायवा भगवाने जिया द्रश्टी करी त्या जीव पासो रदया कास्मा आवीगियो उभोथियो श्री हरी ने डंड़वत करवा में जो आनु नाम भगवान केवाए जीव ना एक पण गुना जोए नहीं अनि ये व्यक्ति सरने आयो स्वामी नारण भगवाने पोताना सरनों मा लैली धो अने पोतानू धाम आईपू इतला माटे दिनाना ध्वटे लैकू शरना गत पाप परवतम गण इत्वान तदीय सद गुणम अनु मप्यतुल्यम ही मन्यते सहजानन्द गुरुम भजे सदा जेवा हो तेवा एक वार भगवाना सरने आवी ने कहिदो के प्रभू तमारो छू प्रभू आपड़ा एक पण अवगोन दोसने जोईशे नहीं अने आपन ने अपनावी लेशे भाई जीवा खाचर विचार्त करो स्वामी नारन भगवान ने मारी नाखवा माटे ना केटला बदा कावत्रा करेला जीवा खाचर नी अंत वस्तावी ने पोताना जीवन नी अंदर जेकाई करमो थेला हताई आइखनी समक्स बदू देखावा मेंदू करेला करम ना बदला देवा तो पड़े छे अनते सवने नडे छे रामชंद्र प्रभुना पिता दस्रत राजाना जीवन नी अंदर जे बूल थे गये पोताना पुत्र मरियादा पुर्ष्योतं रामचंद्र प्रभुवता चताय पण पिताना जीवन नी अंदर जे भूल थे ये अनत समय देख़एysł देवातो पड़े अन्ते सहुने नड़े छे करेला करम ना बदला देवारे पड़े छे मानस हस्ता हस्ता करम करे छे पड़े जियारे होगवाना दिवसो आवसे यारे मानसने रोता पड़े नहीं आवड़े माटे जिवन मां सुखी थवु आए तो करम करता पहला विचार कर जो अद गोत लखे छे जीवडो लिदेलो जारे श्रवण तुमार नोने अंधोने अंधी येनी नजरे पड़े कॉशल याजी ने पुछी रयाचे दसरत देवी तमने सामे दिवालमा काई देखाये छे नई पति देव मने काई देखातू नथी दसरत राजा कॉशल याजी ने काई छे के दिवी मारा जीवण नी अंदर एक कर्म थाई गयो मैं तीर छोईडो अरण ने बटले स्रवण ने विंधी नैखो एना मात पिता अंध यनी पासे पाणी लएन गयो मने प्रस्ण करो के मारो कुवर मारो दीकरो स्रवण किया अने अंध मात पिता ने जिया वात करी अमारो आधार अमारो जीवन दीकरो मृत्यु पाईमो अने अंध मात पिता रड़ता रड़ता मने श्राप दिधो के तारेत निया भगवान जिवा चार पुत्रों हसे सताय तमारी अंत वस्ता आवसे त्यार चार माती एक पन पुत्र तमारी पासे ने वाई जीवडो ली देलो जारे स्रवण तुमार नोर अंधोने अंधिये ने नजरे पडे छे देवडो पड़े इतो दसरत जाने देवडो पड़ु इतो दसरत जाने ने पुत्र नावियोगे फोलिलू पड़े छे चरलाकरना बदला दिवारे पड़े छे चरलाकरना बदला दिवारे पड़े जीवा खाचरना जीवन नी अंदर जे सहजानन स्वामी ने मारी नाखवा माटे ना जे कावत्रा किरा हता आज अनि आयक सामे देखावा मिदा पोतानी बे दिकरी अम्रि अनि अमुला ने बुलावी ने कए छे के दिकरी तमे जए अनि सहजानन स्वामी ने बुलाओ दयाडु भगवा औन जीवा खाचरनी पासे आईवा भगवाने आवे याने जिवा खाचर ना माथा उपर जी आथ मिको जिवा खाचर ने आएख माथे दडडड़ आशु पडवा मिला प्रभू मने तो नरप पन नई संग्रे सहजानन स्वामी कहे छे कि जिवा खाचर आज तमारी सामे कौन उभा छे यनो तमने खियाल नथी सारी वात ने भुली जाओ पन तमारा जिवाननी अंदर अमने रागी करवा माटे जे बे गुणों करेला छे ये बे गुणोंने कारणे उमारू तमने अक्सर धाम आपूछु अने स्वामी नारान भगवान जिवा खाचर ने धाम्मा लई दिया जिवा संतोरे पधारा आजयम आगने संतोरे पधारा आजयम आगने है मार हार करमा है मार हार करमा संतोरे पधारा आजयम आगने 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 नेग जीत भगवान भक्त बहिनाच स्री हरिये विचार केरो के हमें जे मार आइस्वर्य ने सामर्थ्य छुपावी ने रैखू छे इस सामर्थ्य ने एस्वर्य ने खुल्लू मुकू महराजे मांगरोल शेहरमा समाधी प्रक्रण चलायूष जेना उपर द्रश्टी पड़े यहने समाधी थाए समाधी मां जेना जे इस्ट देव होई यह इस्ट देव तरिखे दर्शन आपे छे राम उपासी रामने देखे क्रश्ण भगवान उपाशक होई तो यहने क्रुष्ण रुपे दर्शन आपे छे रामयो उपासी रामने देखे शास्त्रों यहम कहे छे के जियास्वदी अश्टांग योग शादे नहीं जियास्वदी समाधी थाए नहीं अने ही आ मात्र सहजान स्वामी नी दरश्टी पड़े अने समाधी थाए अनी मात्र पुरुश औने द weeds समाधी थाय यहुन नई श्त्री होई के पुरुश होई भुरुद होई के युवान होई बाडक होई अने मात्र ब्रामण होई येने दि समाधी थाई येवु नई कोई पड़ वर्णन होई ब्रामण होई क्षत्रिय होई वैश्य होई के शुद्र होई जनाव उपर द्रश्टी पड़े अने येने समाधी थाई रामयो पासी राम ने देखे क्रुष्णा उपासी क्रुष्णा ने पेखे नुरुष्णा उपासी देखे प्रुष्णा ने देखे इश्ट थायत ने दंग शीवा उपासी शीवने देखे थायत धर शावात भायो मेदे चारे तरफ कानो कान एक विजाने सांभडवा मरताज मांगरोल शेहर नी अंदर सहजाने स्वामी ना दर्शन करवा माटे येटली बदे मानव मेदनी उपनी छे जिया नजर नाखोत या मानव मेदनी देखाई रही छे आज मांगरोल शेहर मां कियां ये मानशो समातू नथी मांगरोल शेहर ना राजा वजर दिन उताना साडा काजी ने कही रहा छे के काजी मने ये समझातू नथी के जिया रती सहजानन स्वामी मांगरोल शेहर मां पधायरा छे त्या रती मानव मेदनी आटली बदी क्यम उभराईश काजी कहे छे के महराजा स्वामी नारण भगवान येनी द्रश्टी जेना उपर पड़े येने समाधी थाई छे समाधी हाँ जय येने तु तपासकर मात्र पाखन ने ठोंग नथीने जो सहजानन पाखन ने ठोंगज करता होई समाधी पणानो तो अत्यारेने अत्यार मांगरोल शेर नी हदपार करवामा आवे माके तु जय ने तपासकर के समाधी साची छे कि खोटी छे अने राजाना कैवाथी काजी सहजानन स्वामी विषाड सभाकरिने बिराजमान छे औनि सभामा आवेच अने सहजानन स्वामी येना उपर द्रष्टी करता नी साथेज येने समाधी थाई जे अने समाधी नी अंदर स्वामी नारण भगवाने अल्ला रुपे चोविस पेगंबरो स्थुति करता होई आवा येने दर्शन कराई वाचे आवे जैन्या देखे पिर तंकर वलिले चादेखे पेगंबर पीरा हो पासे पीरा ने देखे वीरा यो पासी वीरा ने देखे जैय अने वज्र दिन राजा ने वाद करे के महराजा समाधी साचेश राजा आएवा चे येने पन भगवाने समाधी कराईवी भगवान पणानो निष्टे करायो चे मांगरोल शेहरना राजा ये वक्ते जुनागड ने मांगरोल शेहरमा मुसल्मान राज्य अतु स्वामिनारन भगवान ना भक्त बिनाच स्रीहरी ने प्रात्ना करी ने कहे छे के प्रभु मारी इच्छा छे के चातुर मास परियंत मारा शेहरमा रुकाई अमने बधायने कथा वार्ताना माध्यम द्वारा अमारा जीवन नी अंदर भगवानने राजी करवा माटेना जे साधनो होई ये शुन्दर मजानी वातो संभडाव स्रीहरी राजानो भावने प्रेम जोई सातुर मास परियंत मांगरोल शेहरमा रुकाईवानो संकल्प किरो छे स्रावन मास आयों कृष्ण पक्ष जन्मास्ट मिनो पवीत्र दिवश्य आयो छे स्रीहरी राजानो भावने प्रेमा जन्मास्ट मिनो बाव मोट उच्षव करेलो छे इवकते उच्षव नो लाव लेवा माटे दर्शन करवा माटे लाखो नी संक्यामा मानव मेदनी मांगरोल शेहरमा उंतेली छे बराबर रात्रिना बार वाइगाना समये भारत देश शायद आपड़ी जन्म तीथी कया दिव से आवती अशे यने आपड़े भुली जाता अशो पड़ा भारत देशनी जन्ता राम श्याम अने घनश्याम यमनी प्रागट्य तीथी जीवन माथी कोई दिवस भुली नहीं सके अने यमा या भारत देशने लिला पुर्षतम क्रश्न भगवान कैरिते प्राप्त थियाँ छे इतो क्यार एक वशुदेव ने देवकी जीने तमे पुछो कि देवकी ने तिया नानाईवा पुत्र नो जनम थाई नराधम कंश आवे अनि बाड़क ने हाथ मा लए पग पकड़ेने चारे बाजु उम्रावे फेरवे अने दिवाले जे खा करेने मांस ना लोंदा निकड़ी जाएं देवकी जीए एक नई छो छो दिकरावो पोतानी नरी आए खे पेलो नराधम आवे ताजा जनमेला कि तो ये समय ना देव की जीए था अटले आदुख ने सहन करी सिका अत्यार ना देव की होई तो हाड़ फेड तियांतिया थाई जाए आतो सहज मा आपने भगवान मड़ी गिया अटले आपने येनी कीमत नथी स्वामी नारेन भगवान कई रिते मिला छे येनी पाचड सू साधना करी छे ये तो पुछो धर्मदेवने भक्ति माताने चार चार दिवसना उपवास धया छे धर्मदेवने भक्ति माताने खावा नथी मेडवयम सत्षंगी जीवन कये श्युक्त भगवाने अने संतोय आपड़ा पुरुव जोये माताना बलिदानों आपिये अने आपने आ वार्षामा सत्षंग आपो छे कदात सत्षंग वधारी नो सको तो मुबारक छे पन जीए आपने वार्षामा सत्षंग मिडव छे यहनु जतन कर जो यहने साचव जो दीन प्रती दीन सत्षंग वृद्धी पामे यही मेहनत कर जो बराबर रात्री ना बार वैगे स्वामी नारन भगवाने आथमा आरती लई अने क्रश्ण प्रमात्मानी आरती उतायरी छे भगवाने सबामा चतर घोज स्वरूपे दर्षन आपी भगवान पणानों निश्चे करायो छे Śवार्नासमय स्वामी नारन भगवाने तमाम संतोभक्त जनोने पारणा क्रायोश्चes था, स्वामी नारन भगवाने शिक्षा पत्रीमा आगना करेश्च एकादशि जनमास्टमी राम नौमी शिवराधरी आधीक वृतना दिवसे उपवासकर्वो करना मानसों के आपने एकोई उक्वास नो करिया आपने तो एक राम नौ मीन उज करिये लो माटे खास वक्ते जनो सभामा बेठेला गरेक भायों ने बेहनो एका दसी नुवरत न करता होई तो एका दसी नुवरत करियो बनी शके तो एका दसी ना दिव से अनाज रंधाए नहीं सुबोत सागर मा तो दामोदरानन ब्रह्मचारिये तो यव लैखो छे के एका दसी ना दिव से अनाज सामे जोवाए पन नहीं बाले तमारा घर नाना छोकरा ओए फराड बनावान। खाओ और नकर चोखो एका दसी नुवफुवास करें तमें रोटली के बनावा तो छोकरा खाईने। खाश आया तो सभामा बैठेला बदा भगवान ना बक्तो चो अले बदा एका दसी नुवफुवरत करता जासो। कदाच अत्यार सुधी न केरू होए तो आ कथा साइबिडा पच्छी एका दसी नुवफुवरत करवाना नियम राखियो। महराज मांगरोल शेर मा नव मेनी विशाड सभा करेचे एमा मुकंद ब्रहमचारिये। आ लोक मा मानस कई रिते सुखी थाए। वगवाने इस सभामा सुंदर मजानो उदे साइपो यनु नाम नाराण गिता क्यवामा आवेश। सत्षंगी जीवनमा बे गिताच। प्रथम प्रक्रणी अंदर तमे बदा सांबड़ी गिया ये गितानु नाम सूँ अतु खबर सें। ये बदू परबार आई नमहा। बोलो एक गाम मा मच्छर अता है ये भाई ये मच्छर दानी नाइखी तो खरी पन बनने बाजू कान आटले अंदर मच्छर आवी जाए। कि अमारे भाई स्वामी जेवा वंसियार है ये एक पाइप लगाई ये वा तेने सु करूँ शामे एक कान हातो तिया पाइप ने राइखोन बिजो छेड़ो हतो इसामे कान हातो तिया राइखोन आटले आबाजों थी मच्छर गरन अटले सामे मच्छर निकड़ी जाए। इम घणाय मान स्वायवा वह आकाने कथा सांबले और आकाने बारे कथा पुरी थायन पुछो के सुवायूतु कथा मा भगुवान जाने लो। अब्या दादा तो आएला जाता तान वातु करता ता के कथा किया पौईची तो के यह आपने याद राखवान उए तो वक्तन याद राखवान उए ने किया थी शरू करवानी हैं। आव नो करता हो। तम्हेत बहु डाया शो। अमुक ने तो हाव सीडियू बगडिज गेवाये मा काय रेकोड़ नो थाए ने पटी बगड़ी गेवाये। आ हारू भगवान भुलुवाड़ी देशें। नकर तमने याद राखतो हैं। तम्हेत पसे कथा हां भड़वाद नो आव ने आपदू अमने याद छें। गम्हेत लिवार वचना मुरद वांची हैं। पूछो के सूं आवे। अतियारे सारू शें। कि आवा ताप मा आटली गर्मी मा किटला बदा भाईयो अने बेहनो तम्हें कथा सांभडवा माटे आवो अच्छों। एमाई जालावाड अतले कथा वारतानो प्यासू केवायों। रायत नी रायत कथा सांभडवी होय। तो इकोई ने कंटाणो नो आवे। अने इतला माटे आई जालावाड नो सत्संग जागतो शें। स्वामी नारायन भगवाने मांगरोल शेहर नी विशाण सभामा सुंदर मजान उपदेश आई पो एनू नाम नारायन गीता केवामा आवेच। स्रीहरिये भगवाना भक्तो एक यारे जागव। जाइगा पची सू करू भगवानू स्मरण करू थोडिकवार भगवाने याद करवा। वह इस एल्म करू आई पहला ना मानश नारिकवामा हमता नी वो चोमास आवेच नात था आपर आई कपड ड़ीने चोमास आवेन माठेवल io påड येल Нी पलडेन मोडामा पानE जायने यहला कारों के वर्षा थायो झारों ने पंटेवारों नुनु प्याला नमान सो दो भूत मान यमा काई प्यर नियो अमना एक ठेकाने कथा आती त्या मोरारी बापु बधाय रहा था तो मोरारी बापु ये प्रवचन नी अंदर येव कि दू के गुजरात नी प्रजाने नाती धोती करी होई तो इस्वामी नारेन भगवाने करी शे मोरारी बापु ना शब्दो के गुजरात नी प्रजा नावा धोव मा समत्ती नोती अगुजरात नी प्रजाने नाती धोती करी होई तोई सहजानन स्वामी ने लाखो लाखो धन्यवाद येवा हिंसाना हया माम मताना मस्तत्मा प्रग्ठो सहजानन की रदुदो दिगंत्मा अव्याध्यो सहजानन दिरम् राज्मने लाघ्यो सहजानन दिरम् एग शेरी माँ चौटा माखे तर माँ खळिया माँ तम क्यों सहजानन दीरंग एग शेरी माँ चौटा माँ खे तर माँ खळिया मदम क्यों सहजानन दीरंग भाई आज तम क्यों सहजानन दीरंग एवासंतो महंतो ने मुर्खा पंडितो माँ प्रग्टों सहजानन दीरंग राज मने लाजो भाई मने लाजो दिगंत माँ आपो सहजानन दीरंग राज मने लाजो सहजानन दीरंग श्त्री हरी कहे छे के स्नान किरा पछी बे प्रकार्नी पुजा करवी बे प्रकार्नी पुजा न थाए त्या सुधी अनजड लेवू नै तमने कदाच सायद यम थाए के बे प्रकार्नी पुजा कर एक प्रत्यक्ष पुजा ने बिजी मानसी पुजा कदाच मानसी पुजा न आवरती होई तो संतों नी पासे ब्यासी अने सिखी लेगे ब्यानों ने कदाच न आवरती होई तो संख्यों की माताओ पासे थी सिखी लेगे पचि माहराज कहेंचे के भगवाना भक्तोये रशा सक्ति न करतव्या सर्वेही सर्वत्र सर्वदा यथा कालं यथा लब्दं भोज्यं पत्रं पलादिवाग माहराज कहेंचे के भगवाना भक्तोये कोई दिवस रशा सक्ति न करतव्या रशा स्वाद नो करवो अमुक मानश होते हेवा रशाश्वादिया होईने ए जम्वा ब्यासे अटले लगभग ब्यानोना जी उंच होई या शांती थी जमी लेतो शारू शुराखाचर होता नि बव रशाश्वादिया होता माहराज एक वर चातुरमास मां शांता भाए वात करी याटले चातुरमास सरू थवानो नियम नी एकादशी ऐए याटले माहराज कहेंची के सुरा खाचर ए नियम नी एका दसी छे तमें काएंगे नियम लो नियम सुरो खाचर के महाराद तमें जे नियम आपो ए नियम राक्षू ते महाराद सुरा खाचर ने के सुरा खाचर ए तमारे जमता जमता बोलवानू नहीं शुराहरै। वीचार करे कि मारी फरियाद महारादनी पासे आवी गई। सारू महाराज नीयम राख्षू। अनि शुराहरैं गीया और पगतिया चड़ता चरथता शंता बाहां बड़ ये रिते शुराऎकार मेडा बोलुवा। ए आपानी खबर राख जो महाराज ये नियम आई पोचे नियम ए जमता जमता बोलवानू नै आपानी खबर राख जो सांता बाके आ तमारी खबर राखवा माटे तो गुड़ा नाशी पनसूरा खाचर गमेत जमसरा बाख जम आँ आजियों कराना जमता जमता बेसे ने आपाने आ जोई से आपाने आ जोई से अनको ठाक और जोने धरा राख जो जो इने यह एक लाख यह महाराज, किदा जेव नती पन प्याला करता हूं, यह हार हुशे, कि जमता जमता बोलता नती हैं, अहां बने ने त्यास वदी बोलुआ नो ओच्छु राखू, और अमाई जे उमर लायक होई ने, तो जेटलो ओच्छु बोले ने, येटला हारा लागे, पन खबर ने जबा मंडे, आएखे ओच्छु हम भड़ाई, आएखे हम भड़ाई, तमे पन दिध्यम दिदेज करो सोगे, आप आड़े बास आलो, आएखे ओच्छु देखाए, काने ओच्छु हम भड़ाई, आत्पग जाए, पन जे मानस उमर लायक थाए ने, यह जीव से नी तारद थाती जाए, ए बोले यहनी ना नहीं पन हारू बोल जो, जो आव रुद्धो नो बोले ने, तो मंदिर मा जे रिते ठाकोर जी नी पुझा करे से न भगवार ना वक्त ये रिते वव वई नी तमारी पुझा करे, पन बोईलावी ना रेद नी, ये ने, बोलामयमान आवाऊन उन्चा बनाय वेने, जा भीटा भीटा भात करे, एह ओ, आविले तो आवर नावर आवार करो तो आवी चा भीव पुझा करे, ये बोले वाव तम ने, गो मुतर पाती वाईशि ए पना बोमुग को नो मरे एन, आ बाजू ना दादा बदा ब नाराज कहे छे के रसा सक्तिन करतविया, सर्वेही सर्वत्र सर्वदा, अधभुद से नारायन गीता, खरे खर नारायन गीता निकता राखु वें तो पांदी आले यही चे वो नारायन गीता, आतो तमने एकाद्वे स्लोक संबडाव उसु। योडी मोटी नाराण गीताश शरस्मजानी वाद करी छे एक एक अधभूत पन तमने नाराण गीतानी एक ब्या वाद करी अने पच्छी आगड कथा यथा कालम यथा लब्दम भोज्यम पत्रम फलादिवा तमे बदा न खावानू खाई लोचो यन पाच्छनू कारण तमे तपाई शरस्मजानी तमने खबर नथी वाती कि आवस्तु खावा जेवी नथी छताई पन तमे खाई लोचो यनू कारण शु रशास्वाद प्रशास्वादने कारणेज मानस्न खावानी वस्तु खाई लेश वाला भक्त जनू सभामा बेठेला कदाज कोईक बार नू खाणू खाता होई बनी सके तो बाहर नू बव खाई शो ने तमे खाऊ शु त्यारे ने शू की दुख बर्श ए माना वईने माना कि कोई दिवस अखाई नो सके ये रित्य वाटल मा बने शु भले वाटल नू मालिक्षू शु श्ताई कोई दिवस वाटल नी वस्तु में मौधामा न थिमुई कि अहार शुद्धव सत्व शुद्धी सत्व सुद्धव ध्रुवाश मुरुति ही वेद यम कए छे का अहार सुद्धव सत्व सुद्धी आहार सुद्ध हसे तोज सारा विचारो आवशे सारा विचारो आवशे, तमारों अंतहकरन पवित्र बन्षे, तोज अखन्द भगवानी स्मूरुती रेशे, तोज तमारों मोक्ष थाषे, प्रथम पगतियुद्चे अहार, अहार शुद्धाव, शत्व शुद्धी, शत्व शुद्धाव, ध्रुवास् मूरुति ही, अहार एवो ओड़कार एम शास्त्रों कहेश इतला माटे डुंगडी लशन खावानी नासा माटे पाडवा माएवीश कि इतमों गुणी शे कि खावो हटले तमने कोई दिवस मन स्तीर न थाए भगवानू धियान नो थाए भगवानू भजन न थाए स्वामी नारेन जंबवा माटे ब्याठा तो यहना इमा डुंगडी मुई कीते दड़िन जतीरी स्वामी नेन के अवे कोई दिखाई भी जाके आवी बातू करता हूँ मैं अहां बड़ेली आवी पाई एव काई न थी आतो पुराण मा तमाम शास्त्रों मा तमों गुणी ववाने कारणे शास्त्रों यह मना किरेश तमें तो कोई खाता ने है तमें तो बदा तिलत चनला वारा स्वामी नारेन भगुवान भगत भ्याठाशो कियारे क्यारे क्यारेक वोटल मा गी आवाई डूंगडी लेसन आई वे ते एक बाज मुकिन खाई ली तारे खादीनों के वाई ने महाराज कहे छे के अवशब्द न वक्तव्या ना नृतम चापदम विना महाराज कहे छे के रंका आपी अरेर भगता नाव मान्या ही करही चित अव माना तादुरुशाना भवद एव महद भयम महाराज कहे छे के भगवान न वक्त रांक होई तो पन तेनू क्यारे अपमान करू नहीं कारण के वा भगवान ना भगत न अपमान थी मोटो भाही उत्पन थाई वाला भगत जनो बनी सके ने तो जीवन मा कोई दिवस कोई नो द्रोनो करता या स्वयम भगवान यम कहे छे के रंका अपी हरेर भक्त नाव मानिया ही करही चीत पले साव गरीब होय गणिवार मानस गरीब मानी अने जेम ते मेनो तिरसकार फावे अमेनो अकमान करता होय चे कदा ची व्यक्ती गरीब चे अटले सहन करी लेशे पनी भगवान भक्त के गरीब जे दुखी थ सेने येनो द्रोन निशाशा सेने येनो फ़ाड तमारे एक दिवस चोकस भगवाना दिवस्वश्वश्वश्वडवद्रामा नाथ भक्त हता साव गरिब परिस्थिती जिवन मायो वणांकायो पेट पूर्तु खावानू नमडे नाथ भगत तो दुख ने सहन करी शके पन घरे नाना छोकरा कई रिते दुख सहन करी सके नाथ भगत ते पत्नी ने वाद करी पत्नी काये छे के पति देह भगवान ने प्रात्ना कर जो जीवन ने अंदर कोई दिवस कोई ने दारिद्र न आपतो येने कारने सारोय परिवार हेरान था तो है विचार केरो के आपने तो कदाद भूख सहन करी सक्षो ना ना छोकराओ माते यम करी आपनी भेंश से नी भेची देह शहर मा वात एक बिजा मानसो करवा मिदा कि नाथ भगत ने त्नी भेंश से ये वेचवानी वात करी रया छे नारूपंत नाना सहेव ये जियारे वात जानवा मेड़ी तरत मानसो ने मोकली अने कि दू के नाथ भगत ने कही जो कि नारूपंत नाना सहेव ने तमारी पेंश जोई से जे किमत थती हो ये किमत आपी दिश प्याई सापी दिधी गणव समय व्यतित थाई गियो पन सहेव रूपिया न आई पा नाथ भगत ने येना पत्नी ये वात करी के पति देव नारूपंत नाना मोटा मानस इने न आपवाई एवी येनी दानत न होई पन विहवार नी जवाबदारी मव मोटी होवा ने कारणे भुली गिया आशे तो तम्में मंदीरे जाई शो इपन मंदीरे दरोज आवे छे तो आजे तमने द्विगा था येले सहज वात करशो तमने रूपिया आपी दीश नात भगत मंदीरे गिया देवना दर्शन करेने पगत्या आतातिया उभार या तो नारुपंत नाना साहेव खड़ा उपर ब्यासी मानशो नी साथे मंदीरे दर्शन करवा माटे आईवा देवना दर्शन करी शदगुरु वरिये गोपाड़ान स्वामी सभा मंदप मा बैठेला स्वामी जीना दर्शन करीन पगत्या उत्री अने पोतानी मोजडी आती प्यार ताता त्या नात भगत जई अने कहे छे के साहेव तमेज हमारी भेंश लई गिया घणो समय व्यतित जई गियो अत्यारे खूब जरूर से तो जे किम्मत होई पैसा मने आपी दो अने बधाय मानसों नी वैचमा जियारे नात भगते साहेव नी पासे मागणी करी अने गयमू नही एकदम क्रोधा वेश मा आवी अने पगमाजी मोजडी प्यारेली आती काडी अने नात भगत उपर जियां कहा करवा माटे जायन सभा मंडप मा गुपाड़नन स्वामी ब्याठाता यह मनू धियान गियो स्वामी एत्याथी बोम पाडी नारुपंत नाना खबड़दार तमे नात भगत उपर मोजडी नथी उगामी रया अने जियां गुपाड़नन स्वामी आटलाज सब्दो कयां आटले नारुपंत नाना मोजडी पैरिन त्याथी निकडी इया पड़ यह वक्ते नात भगत ने यह म थियो पैसे आपवानि वाद तो एक बाजु रही और उपर जाता आरी ते जुडानो प्रहार करवा माटे तयार थया अने यह वक्ते नात भगत नी आइक माथी जे आशू पिडा एनी नोंद स्वामी नारन भुगवाने लिधी महलो नवाशी गरीबी शुजाने दुखिया न दूखनी सुखिया शुजाने महलनी अन्दर रहनारा श्रिमंत शेठिया वस्पू जाने अदभूत छे कलम यक कवी नी चकरी मी प्रीती कागा शुजाने लगनी मी रानी राणों सुजाने दुबेला निहालत तरलो सुजाने शहीदो निमस्ती कायर सुजाने महलो नवासी करी भी शुजाने दुखिया न दूखने सुखिया शुजाने दुखिया न दूखने सुखिया शुजाने नारुपंत नाना ये समय जता नारूपंत नाना अने सयाजी राव सरकार येना पत्नी राणी बनने भेगा था येने कावत्रू किरू कि गमे येम करी येने सयाजी राव सरकार ये मारी ने आपडे राज्य चला हू कागड़ी यानी अंदर लखान केरो निच्य बनने सय केरी अने नारूपंत नाना ये कोट ना खिसा मा कागड़ी नाइकू दरोज धोबी कपडा धोवा माटे लई जाए कपडा पलारता पेला धोबी खिसा तपासे येमा बरोबरा कागड़ी नीकड़ू अटले तम विचार करो भगवा ने आब आजो धोबी ने इवा विचार आई पा के सायद सयाजिराव सरकार येना मंत्री के वाए माते कदा सयाजिराव सरकार नू कही काम नू आ कागड़ी वसे अटले प्याला धोबी ये डायरेक सयाजिराव सरकार ने कागड़ी वाई पी अटले बाजुमा माने सहसे एने किदू के वाँचो जो ये आ कागड़ी वसानू अने अने मारी नाखवा मात्रेनू कावत्रू करेलू नीचे सयाजिराव सरकार येना पत्नी आई वा राणी इत्यास मा यो लखवा मायो के सयाजिराव सरकार येना पत्नी ने त्यां त्यां दिवाल मा जड़ी दी अत्यारे ने अत्यारे नारुपंत नाना ने बंदिवान करेने मारी सामें हजर करो नारुपंत नाना ने बांधी येने सयाजिराव सरकार ने सामें हजर किरा आज राजा एटला बदा कुश्र तो आवी गिया के मने मारी नाखवा माटे नू कावत्रू ते वे करुव नियान मा तलवार अति तलवार ने कागी विचार करयो के एक जङट के धण माति मस्तकलग करी नाखव और जिया तलवार नो कभा करवा माटे जाए त्यां सयाजी राव सरकार ने स्वामी नारेन भगवार ना शब्दो याद आवे गिया राजन वो तमने भलामन करो छो के आ नारू पंतना ना गम्मे तेवा वाक मा आवे छताय पणे ने देहांत डंड ने तमे शिक्षान न करता आ शब्दो याद आवता तलवार म्यान करी दिधी सयाजी राव सरकार कहे छे के अत्यार ने अत्यारे तु वडोद्रा शेर ने छोड़ी ने चैलो जाए इजमानामा नारू पंतना ना करोण पती हता पन भगवान ना भगत नात भगत नो द्रोक इरो एकज मिनीट मा रोड पती थाई गिया एटला माटे स्रीहरी कहे छे के भगवान ना भगत ये कोई दिवस कोई नो द्रोणो करवो स्टुन्दर मजानो उबदिय शैपो छे श्रीहरी त्यां थी निकडि अने माना वदर नाम नुगाम छे त्या वधैराज मयाराम भट श्रीहरीना अनन्य भगत हता स्रीहरीनो पुजन केरू छे भगवान नी प्राथना अने स्तुती केरी छे स्रीहरी ये माना वदर गाम मा भगवान ना भगत ये भगवान नी भगति मा विग्ण रूप मोटा मा मोटा पांच सत्रू छे माटे पांच सत्रू ने भगवान ना भगत ये जित्वा एवी सुन्दर मजा नी उभुदेश नी वात किरेश अमे यहो सायंबिडू छे के तमे नवरात्री मा देव देविने निमित बनावे अने माताजे नी आगण बक्रा मुरुगला आधिक जिवो नी तमे इंशा करो छो वाला भगत जनों आज थी बशो वरस पहला देव देविने निमित बनावी पोता ने रशा स्वाद वोय, पोता ने मांश खाव वोय देव देविने निमित बनावी अने मांशो माताजे नी आगण खेटा अने बक्रा वदेरे अतियारे पुन समाज मां कियांक आवी अंदस्रद्धावो देखाई रही छे तमने प्रस्टन करू कि मां होई कोई दिवस आवु बली दान मागे आतो जे मानसोने मांच खावू छे इ मानसो देव देविने निमित बनावी माताजिनी आगण खेटा बकरा आधिक जिवोनी इंशा करता होई छे इतला माटे स्वामी नारान भगवान ने शिक्षा पत्रीमा आगना करवी पड़ी जिया आवी क्रिया थती होई तिया कोई दिवस भगवान भगतो ये जावू नहीं तिया प्रशादी पन लेवी नहीं जिया आवी क्रिया थती होई तियने तो संसान केवाई एवास तड़ो ए कोई दिवस देवी देवतानो निवास होयज नहीं आवी करिया करता होई तो समाज ना ड़ानो ये भीगा थाई आवी क्रियानो निशेद करवा जोई आई स्वामि नाराण भगवाने बसो वरस प्यवला क्षत्रियों ने भिगा करी ने कहे छे के क्षत्रियों तमने भगवाने आ क्षत्रियमा जन्वा आइपो छे ब्रामन गायो दिक्रियो निति तमारे रक्षा करवी जोई अने ये बटले तमे पशुवना वध करो छो स्वामिनारन भगवाने ख्षत्रियों ने एरित्नो सुंदर्मजानो उपदेश आइपो तमाम ख्षत्रियों नियम लिदा के प्रभू अमे पचि अमारा जिवनमा कोई दिवस इंशा ने करिये स्वामिनारन भगवाने शिक्षा पत्रियों आलेखन केरू एमा अग्यार मोशलो कश्यापी प्राणी नो इंशा नेव कार्यात्र मामकेही सुक्ष्म युकामत कुणादे रपी बुद्ध्या कदाचन महराज कहें छे कि अमारा आश्री तो ये कोई दिवस नाना इवा जू माकड चाचड आदिक नी पन इंशानों करवे पहला सूँ था जो खबर है ब्यानों है ने माथा बराबर दोवे ने अटले टोला ने लिखू पड़ती ते पसे ब्यानों बदा ब्यागा था एक बिजाना माथा जोता जाए ने इमा टोलो निकड़े ने में तो आओ जोई लो इनकु पर मुकेन बिजा नक्ती जे दबावे नकने तमारे रंगवानों पड़े एमने रंगले ने तो सारू से अचले भगवार ना भगतो है पर तो नाढ़ आएवा जू माघड चाचड़नी इंसा मों करावे समय्करतान ने गॉइका इता मात्र फम्प लीग आपने भगवार ना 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 भगवार लोग, राजी करवानू रयू परू, पन नव कराविये हरीने कोग, पिपा पाप न कीजिये तो कुण्य किया सवार, किसी का लिया नहीं, तो दिया वार जाव। श्री हरी ये पाडेर गाम मा कोई पन प्राणी वनी इंचान न करवी, आवो सुंदर मजान उपदेश आएपो छे। श्री हरी तिया थी निकड़ी, अलैया, सेखपार, भादर नाम नू गाम छे तिया वधैराज। भादर गाम मा थी स्वामिनारान संप्रह दैने, एक महान संत नी भेट मेडी, ए संत सदगुरु वरिय गुनातितानन स्वामी। जुनागड मंदिर मा चालीस वरस वदी महंत पदे रही, और शौरठ देश नी अंदर जे उपास्नानी वातु करी। आजी सौरठ देश नी अंदर तमने उपास्नाने सहजानन स्वामी नो केफ ने खुमारी जोवा मलती होय, तो एनू पाच्छन नू कारण सदगुरु वरिय गुनातितानन स्वामी। तियां थी महाराज निकड़ी अने जोडिया नाम नू गाम छे तियां बधायराज। तियां एक भगवान ना एक मान भक्त तैनू नाम अतू हरवाए। कि महाराज बधायरा अतले। स्रीहरी केए। महाराज ने महाराज ने माते पुडला बनाए वाई। इमा बरोबर महाराज बजार मा चाहिला जाई से इमा भूज थी सुंदर जी भाइशुतार जोडिया गाम मा आएवाने भगवान नो भीटो थेगी ओ महाराज में के महाराज ए घणा समय थिया कच्छ मा पदायरा न थी तो हमारी इच्छा चे के तमे भूज पदारे बजायने दर्शन आपे अने कृतार्थ बनावो ओलो कहे चे के हमें वर्षो थिया शमूद्रमा वहान चलाविये अतियार शोधी तो हमारा जीवन मा कोई दिवस डुबू न थिये महाराज कहे चे के कदाच डुबे तो एस महातमा जी हो मा कदाच एकाद डुब तो है माराज के हो मैलू आतार होई तो अने ओलानो मगज गियो के कदाच डुबो तो तमारी पासर कौन रांडव वाड़ू अने रोह वाड़ू शे सुंदर्जी भाई माहराज निके माहराज सानमाना बैसी जाव शू अनियारे लभ के रोश अने माहराज वाहन मा बैठा कोलो वाहन चलाव मेंडो खनो समय व्यत्य थाईगियो चताई स्वामी नारन भगवान आई आपाजो तो अने पोते समाधी निस्ट अटले तरत जाईखो बंद करे त्यात सुंदर्जी भाई ने साथे वाहन मा बैसिन स्वामी नारन भगवान भूज जय रयाच अने हर बाय वंतो ज़्यानु स्वरभ धारन कईरू ज़ोर दार पवन भुकावा मेंडो मोटा मोटा समुद्रमा मोजा सरू थिया ओलो वहान वालो घणो कंट्रोल करे सताई वहान कंट्रोल थाई ने स्वामी नारन भगवान के क्यातो तोने ऍाईर कंट्रोल आयल पलो विचार करे के मानो के नमानो आप बोईलान अटले जाओ थावा मेंडू माटे कामन टुमनियो लागेश स्वामी नारण भगवान के तने अमारामा संका जाती होई तो आमे समुद्रमा पिडा और महाराज समुद्रमा कुद्को मैरो स्वामी नारण भगवाने टीचन जेटलू पाणी थावा दीदू महाराज स्वामी नारण भगवाने अमे कही ने आईवा आता के तमे थाड़ तैयार करीने राख जो आमे जम्वा माटे वधारी शो अटले हर बाई ये जवन तोडियानू स्वर्व धारन किरू हतू स्वामी नारण भगवान हर बाई ने तन्या जई अने थाड जिम्यास माहराज छे भाव ना भीखा छे प्रेम ना भीखा छे प्रेम नी ताकात छे के परमात माने पन बंधन मा लावी शकेश प्रेम ड्याज़ माने थाल वावी शकेश म्द्लीपन होगा समीजन ते पात्र भीखा जाओवान और कर लाओषा प्रेम उजू 레गष